आज हम chapter 6 integers का exercise 6.3 करेंगे 6.3 का जो first question है हमारे पास subtract the first integer from the second first integer को हमें क्या करना second integer से subtract करना है तो first part, first question का first part ये है हमारे पास 7 and 9 second integer से first integer subtract करना है तो पहले हम क्या करेंगे second integer लिखेंगे subtract के लिए minus का sign और ये आपके पास 7 तो 9 में से अगर आप 7 minus करोगे तो आपके पास आगया 2 इसका जो B part है आप देखो B है हमारे पास 6 and 10 second integer से first integer minus करना है तो 10 minus 6 10 में से 6 minus करोगे तो आपके पास आजाएगा 4 C part है हमारे पास C है हमारे पास minus 6 and 4 अब हम second integer लिखेंगे पहले subtract करना है तो sign minus का अब क्या minus करना है minus 6 तो इस minus 6 को हम bracket के अदर लिखेंगे ये sign हमने minus का अपनी तरफ से लगाया क्योंकि हमें subtract करना था और 4 हमारे पास second integer था अगर एक minus हो और एक plus हो तो हम यहाँ minus लिखेंगे अब ये दोनों ही plus के हो गए तो 6 plus 4 क्या हो गया 10 हो गया हमारे पास अब d बढ़ देखो d है हमारे पास 6 and minus 4 6 and minus 4 फिर से second integer हम पहले लिखेंगे minus 4 फिर plus करना है क्या plus करना है 6 sorry subtract करना है तो minus 4 और यहाँ पर minus 6 तो यह हमारे पास हो गया minus minus क्या हो था plus minus minus plus 6 plus 4 कितना हो जाएगा minus 10 हो यह हमारे पास answer आ गया question second भी same है question second देखो minus 6 from minus 9 हमें second integer से first integer minus करना है from के बाद वाली जो integer होती है उसको हम पहले लिखते है minus 6 from minus 9 तो minus 9 फिर subtract का sign लगाएंगे subject करना है हमें then minus 6 इसको हम bracket में लेगे अब देखो क्या करेंगे minus 9 यह minus और यह minus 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 क्या होता है plus होता है अभी बताया था मैंने उपर वाले question तो यह 6 यह minus plus क्या हो जाएगा minus 6 9 में से 6 minus करेंगे तो minus 3 9 में से 6 गया तो minus 3 sign greater number के साथ जो है वो ही आएगा ठीक है तो यह हमारा A पार्ट ओगे यह है B B है हमारे पास B है हमारे पास minus 6 from 9 minus 6 from 9 अब हम 9 को पहले यहां लिखेंगे second integer फिर minus सब्रेक्टर साइन लगाएंगे और minus 6 इसको ब्रेकर में रखेंगे 9 यह minus minus क्या हो गया plus 6 और यह क्या हो जाएगा 6 plus 9 15 यह हमारे पास answer यह next है हमारे पास C पार देखो इसका C है हमारे पास 6 from minus 9 6 from minus 9 तो आप minus 9 पहले लिख लो फिर minus और यह 6 है तो यहां पर आपके पास 6 अब देखो ध्यान से यह minus है यह minus है यह भी minus है तो minus minus क्या हो जाता है हमारे पास minus हो जाता है plus to sign minus का यह होता है जब minus minus हम plus करते हैं तो sign minus का लगाएंगे यह हमारे पास minus हो इस तरीके से आपका question first and question second जो है exercise 6.3 का complete हो गया